केंद्री मंत्री रामदास आठवले ने कॉंग्रिस नेता राहूल गांधी को लेकर विवादित बयान दिया है। उन्होंने अपने बयान में राहूल गांधी को आतनकवादी बताया है। दरसन कॉंग्रेस सांसंद राहूल गांधी ने सदन में हिंदों को लेकर बयान दिया था। उन्होंने कहा था कि खुद को हिंदों कहने वाले लोग हिंसा और नफरत फैलाने का काम कर रहे हैं। अब इस बयान को लेकर केंदरी मंत्री अठावले से सवाल किया दिया तो उन्होंने राहूल गांधी को ही आतनकवादी बता दिया। सौमवार को सदन में या बयान दिया था। तम भी काफी जादा हंगामा हुआ था। खुच प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने खड़े होकर स्पीकर ओम बिरला से कहा था कि पूरे हिंदू समाज को हिंसत कहना गंभीर पिसय है। दरसल सौमवार को राहूल गांधी ने लोकसमा में राष्टपती द्रौपदी मुर्मू के अभी भासन पर चर्चा की थी। इस दोरान उन्होंने सभी धर्मों में दी गई सिक्छाओं का जिक्र किया था। जिसके बाद उन्होंने कहा कि जो लोग खुद को हिंदू कहते ह वो 24 घंटे हिंसा और नफरत फैलाने का काम करते हैं। आप लोग हिंदू हो ही नहीं, हिंदू कभी हिंसा नहीं कर सकता, कभी नफरत और डर नहीं फैला सकता। राहूल के इस बयान को सुनकर सत्ता पक्च काफी जादा नराज हो गया था और फिर नारेबाजी शुरू कर थी। हंगामे के बाद सभी ने राहूल गांधी से माफी की मान भी की थी। इस बीच प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी खड़े हुए और उन्हों ने कहा पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहना बहुत गंभीर विशय है। हलांकी राहूल ने तुरंद आरोपों का जवाब द रहाया। संसद में उनके इस बयान को लेकर काफी ज़्यादा अंदामा देखने को मिला था। क्षटों रॺच्छी कॉंपर देखने को बॉष्या रॺच्छी को हुए है। कि जंडले त bez अदवाल इफला उर्पटाउ इप्टिय कि टाराज थे तेसा कुपुथ नाय जपना ते, ते मैं पूसी देडरा नो ऊकिण हुआ जजिए कांप सेवल अजए भूल बूल भूल उत्वाज झाल उत्वाग क्र थाफ जल आई लो कि अ जान जार भूल आई ए लोग जा तोसा बड़ गलो आई नार जात कि एना लो मुझ भूल आख जा पूल आई ड्स जात की नार है